गायत्री महामंत्र साथ साथ कमर सीधी, दोनों हाथ गोदी में, बायां नीचे दायां ऊपर ध्यान मुद्रा। ओम भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। आदि गुरु मुनि वेद व्यास जी का आवाहन गुरु रूप में करते हुए। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देव महेश्वरा, गुरुदेव साक्षात पर ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखंड मंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। ओम श्री गुरुवे नमः। व्यास रूपेण आवाहयामि, स्थापयामि, ध्यायामि, पूजयामि, ततो नमस्कारं करोमि। श्रीमद् भगवद गीता अध्याय 9 श्लोक नंबर 27। दुर्लभ श्लोकों में से एक। तो क्या बाकी ऐसे नहीं है? सभी ऐसे हैं। एक एक शब्द दुर्लभ है, अद्वितीय है, पर क्या करें, कहीं कहीं भीतर से अस्तित्व को कोई कोई श्लोक खींच के ले जाता है। जीवन पर्यंत एक साधक की साधना अगर इस श्लोक के प्रकाश में हो जाए तो जिसे अंतिम लक्ष्य, अंतिम उद्देश्य माना गया, वो दूर नहीं रहेगा। इसका अभ्यास कितना कठिन और कितना सहज, ये तो साधक को करने पर ही ज्ञात होगा। पर इसमें कोई संदेह नहीं है कि जिस किसी ने भी इसका अभ्यास करने की चेष्टा की और वो सफल हुआ, वो पार हो गया। वो इधर नहीं, वो उधर का हो गया। परा अपरा, वो परा में गया, यहां नहीं रहा। फिर वो यहां उसकी कोई आवश्यकता नहीं शेष बची, जब तक कि उसकी अपनी इच्छा ना हो। श्लोक पर आते हैं पहले, फिर उसके प्रकाश को अनुभव करेंगे। श्लोक आपके समक्ष।
यत करोषि यत अश्नासि यत जुहोषि ददासि यत यत तपस्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मद अर्पणम। जो भी तू करता है, जो भी तू खाता है, जो भी तू यज्ञ करता है, अर्थात जो कुछ भी अपनी ओर से तू आहूत करता है, जो भी तू दान देता है, जो भी तू तप करता है, हे कौन्तेय कुंती पुत्र, वह सभी मेरे अर्पण कर। पुनः सुन लेना चाहिए, जो भी तू करता है, जो कुछ भी तू खाता है, जो भी तू यज्ञ करता, जो भी तू दान देता, जो तप करता, हे कौन्तेय, वह सभी कुछ मेरे अर्पण कर। एक प्रकार से उन्होंने ये भाव दिया है कि तेरी हर सांस मुझे अर्पित कर दे, बीच में से हट जा, तू जो करे बस वो मुझे ही अर्पित करता चल। जो विचार करे, जो मनन करे, जो योजना बनाए, जो तेरी हार हो, जो तेरी जीत हो, जो तेरा संघर्ष हो, जो तेरे कर्म बंधनों की कठिनाइयाँ हो, जो तेरी उपलब्धियाँ हो, और जो तेरे माध्यम से जगत हिताय च कल्याण हो, सब कुछ सब कुछ सब कुछ मुझे अर्पण कर दे। तू बीच में से हट जा, हट जा, तू इस मैं को हटा दे, तू बीच में से हट जा, जो करे मुझे अर्पण कर दे। ये भाव अगर सजीव हो जाए तो क्या होगा? सबसे पहले ये कि छोटे से छोटा कर्म दिव्य हो जाएगा, क्योंकि दिव्यता को सब सभी को समर्पित जब हो जाए तो छोटे से छोटा कर्म भी दिव्य कर्म हो जाएगा। जिन कर्मों को करते समय हम कभी मनन भी नहीं करते, चलो वॉक कराएँ, एक्सरसाइज हो आए, घूम आए, किसी से मिल आए, एक कप कॉफी हो जाए, हर छोटा कर्म मुझे अर्पित करता चल। यह अभ्यास है, यह अभ्यास है जिससे तू बीच में से हट जाएगा। जब तू बीच में से हट गया ना अर्जुन, तो क्या हट गया?
ढह जाएगा किला किसका? राग का। ढह जाएगा किला किसका? द्वेष का। या आकर्षण विकर्षण, पसंद नापसंद, अच्छा बुरा, मन भाता मन नहीं भाता, इनके किले ध्वस्त हो जाएंगे। तू तो है ही नहीं बीच में, क्योंकि जो कुछ हो रहा मद अर्पणम, वो तो मुझे अर्पित हो रहा। जब सब कुछ मुझे ही अर्पित हो रहा तो तेरी पसंद और तेरी नापसंद तो अब रही नहीं, क्योंकि अब सब कुछ तो मेरा हो गया। इससे क्या होगा? अहंकार खंडित हो जाएगा। अंग्रेजी का ईगो बोले तो ज्यादा अच्छा है। ईगो खंडित हो जाएगा। जब तू नहीं, तेरी हार नहीं, तेरी जीत नहीं, तेरा लाभ नहीं, तेरी हानि नहीं, तेरी पसंद नहीं, तेरी नापसंद नहीं, सब मेरा, तो फिर तेरा अहंकार अर्थात ईगो कहां? वो तो ध्वस्त हो जाएगी। पहला एक कि हर कर्म दिव्य हो जाएगा, और दूसरा ये अहंकार ध्वस्त, राग द्वेष समाप्त। कहने में सरल है, करने में, अगर करने में भी सहज हो तो साधना कैसी सिद्ध ना हो जाए। साधना इसलिए चूंकि करने में कमर टूटती है, पर रास्ता यही है, रास्ता तो यही है। इस प्रकार के भाव से मनुष्य अपने छोटे मैं के स्वरूप से उठ करके एक बृहद अस्तित्व को, बड़े अस्तित्व को प्राप्त होता है। जब मैं हूं नहीं, मेरे हर सांस अर्पित है केशव को, तो मेरा छोटा अस्तित्व अब किसके साथ जुड़ गया? उसके साथ जुड़ गया। क्योंकि मेरे माध्यम से अब जो कुछ भी हो रहा वो उसी का हो रहा, और जो उसका सीधा एम्प्लॉय है, कर्मचारी है, वो कोई छोटा अस्तित्व रखता है ना, उसका अस्तित्व बड़ा हो गया। उसकी मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार सब किसका? अब उस परम तत्व का। इससे क्या होगा? बीच का जो एक संकीर्ण मैं है ना, वो घुल जाएगा, वो भस्मीभूत हो जाएगा, क्योंकि हर कर्म मैंने उसको दे दिया। मैं जो कर रहा हूं तुझे अर्पण, जो किया तुझे अर्पण, मैं हूं नहीं। सात्विक स्वरूप में इस भाव को रख करके जीवन के समस्त कर्म करते चले जाना मनुष्य को कभी अवसाद नहीं देगा, डिप्रेस नहीं करेगा, क्योंकि वो बीच में से हट गया। अब कठिनाई भी उसी की, सरलता भी उसी की, समाधान भी उसी से, सब कुछ उसी का।
जीने में कितना भी क्यों ना कठिन हो, पर यह भाव केवल कल्पना मात्र से ही बहुत व्यापकता देता है, बड़ा विस्तार देता है। और अगर इसे जीने की चेष्टा की जाए तो थोड़ी बहुत भी सही बहुत कुछ प्राप्त होगा। जीवन में से बहुत कुछ जो अपवाद और विवाद हैं कम होने लगेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। अपने मूल अस्तित्व के निकट ये भाव ले जाता है। जीवात्मा में आत्मा का वास है, सुनते आए। जब हम सब कुछ ईश्वर को अर्पित करते चले तो हम स्वतः ही अनचाहे स्वरूप में अपने भीतर के आत्म तत्व के निकट चलते चले जाते हैं। क्योंकि बांधने वाला वो जो मैं है ना, जो बाहर ही रखता है, मैं और मेरा जो बाहर ही रखता है, जब उसकी पूरी परिधि टूट गई तो फिर हम यात्रा कहाँ करेंगे? अपने वास्तविक स्वतत्व की ओर, अपने true self की ओर हमारे कदम बढ़ने आरंभ हो जाएँगे। वो यात्रा जो गहरे ध्यान से, कठोर तप से, अनुष्ठानों से संभव है, वो इस प्रकार के आचरण से होनी आरंभ हो जाती है। ये सत्य है कि ये आचरण भी सब कुछ उसे देते चलो, ये आचरण भी सत्य रूप में जिया जाए तो अपने आप में कठोर तप है ये। ये कोई सरल सहज साधना नहीं है। ये मनुष्य को ये भाव अपने छोटे स्वरूप से उस तत्व के साथ जोड़ती है। मैं से तत् की यात्रा, तत् है ना गायत्री में, तत् सवितुर्वरेण्यम। एक मैं से जो मेरा नाम है, मेरी, मेरा रूप है, मेरी छोटी सी परिधि है, मेरी छोटी सी क्षमताएँ हैं, संपत्ति है, उस मैं को तत् से जोड़ देता है। मैं हूँ नहीं, जो हो रहा मुझसे वो उसी को अर्पित। तो मैं क्या हो गया? तत्, वह। तत् माने वह। वह कौन? ब्रह्म, केशव, वह। तो मैं से तत् की यात्रा इस श्लोक के भाव का आचरण करा देता है। और सबसे बड़ी बात क्या है? गंभीरता से विचार करो तो सबसे बड़ी बात है, अगर ये अभ्यास, अगर बहुत बड़ा मगर है ये, <laughs> ये अगर बहुत बड़ा मगर है, अगर ये होने लगे कि मेरी हर सांस उसको अर्पित, मेरा हर अनुभव उसको अर्पित, सब कुछ उसको अर्पित, तो क्या होगा?
एक अधिकार प्राप्त होने लगेगा। किस पर? अपने बीतते हुए प्रतिपल के वर्तमान पर। अंग्रेजी में स्पॉन्टेनिटी कहते हैं। जो प्रतिपल मेरे भीतर बीत रहा, व्यतीत हो रहा, उसे स्पॉन्टेनिटी कहते हैं। तो जो मेरे वर्तमान में मेरे भीतर प्रतिपल चल रहा आगे का प्रवाह, उसमें क्या होगा? उसमें उसका आलोक, उसका प्रकाश आ जाएगा। जो अन्यथा हम केवल अपने संस्कारों से प्रेरित होकर, अपने आवेग से प्रेरित होकर, अपनी कामनाओं से प्रेरित होकर के जो हम सामान्यतः जीवन जीते हैं, वो किसके द्वारा चलायमान होगा? उसका सारथी अब केशव बन जाएगा। जब मेरी हर सांस केशव को समर्पित है तो मेरे भीतर चल रहे काल के इस वर्तमान प्रवाह का अधिष्ठाता स्वामी कौन? केशव। वही मेरा सारथी बन गया, क्योंकि मैंने सब कुछ उसी को तो देना है। जब मैंने उसी को सब कुछ देना है तो मेरे काल के वर्तमान में बह रहे इस प्रवाह का अधिष्ठाता भी वही हो गया, मेरे हर वर्तमान का स्वामी हो गया, जिसके हर प्रत्येक वर्तमान में व्यतीत होने वाले पल का स्वामी केशव हो गया, उसका भविष्य आत्मनुमोक्षार्थी होगा। ये बह रहा वर्तमान का पल ही तो नियंत्रण में नहीं है। कुछ का कुछ सोचते, कल्पनाओं में जाते, कामनाओं में उलझे रहते, वासनाओं में रहते, पता नहीं कहां कहां रहते, खोए पाए रहते। कोई काम सामने आता तो बटोर के वापस आते। और जब ये बीतने वाला प्रतिपल वर्तमान का प्रवाह यही अर्पित कर दिया तो क्या होगा? भविष्य का, स्वर्णिम भविष्य का, उस भविष्य का निर्माण होगा जिस उद्देश्य हेतु ये मनुष्य योनि हमने प्राप्त की है। तो जो करता, जो खाता, जो यज्ञ करता, जो दान देता, जो तप करता, अर्थात जो कुछ भी तेरे द्वारा होता, वो हे कौन्तेय, कालहीन कौन्तेय, तुम में बैठा कौन्तेय, मद अर्पणम, मुझे अर्पित करता चल, अर्थात केशव को अर्पित करता चल। तो क्या होगा? दोहराना है जिससे और गहराई तक चला जाए। प्रतिपल दिव्य हो जाएगा, प्रतिकर्म दिव्य हो जाएगा, छोटे से छोटा होने वाला काम वो दिव्य हो जाए, क्योंकि केशव को जाना है ना।
जब हर छोड़ी हुई सांस, ली हुई सांस केशव को अर्पित, तो फिर हर सांस दिव्य होती चली गई। जब सब कुछ केशव को, तो अहंकार ध्वस्त, राग और द्वेष के किले ध्वस्त हो जाएंगे और स्वतः ही भीतर के उस आत्म तत्व की ओर, बड़े अस्तित्व की ओर यात्रा आरंभ हो जाएगी। छोटा अस्तित्व पीछे रह जाएगा। मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, अब सब कुछ समर्पित तुझे, तो बचा कौन? अब तू ही तू, तू ही तू, और कोई नहीं बचा। अब तू बचा, अर्थात तत् बचा, केशव बचा, और शेष कुछ नहीं रहा। अपने आत्म तत्व की ओर ले जाने वाली यात्रा इस प्रकार के भाव के आचरण से संभव होती है। ज्ञानियों ने कहा, हम सब तो साधक हैं, पर ज्ञानियों ने ऐसा, जिन्होंने इसे जिया, उन्होंने कहा कि हाँ ऐसा होता है। और छोटा सा संकीर्ण स्वतत्व एक विस्तार, एक व्यापकता प्राप्त करता है उस तत्व की, उस ईश्वर की जो कण कण में व्याप्त है, क्योंकि सब कुछ अब उसका, मेरा ना, किसका, उसका, मेरी हर सोच उसकी। तो कितना बड़ा विस्तार, व्यापकता, बहुत बड़ा। और बीत रहे वर्तमान के काल के प्रवाह का अधिष्ठाता कौन? अब केशव बन गया, अब कृष्ण ही उसका अधिष्ठाता बन गया। जब ये भाव दृढ़ होने लगे, भाव आचरण में आना आरंभ हो जाए, तो अब सोचो क्या होगा। बहुत बड़े स्तर की एक उपलब्धि मनुष्य के भीतर आनी आरंभ हो जाएगी। जीव छोटी हीन बातों से मुक्त होकर के बड़े व्यापक विस्तार की ओर अग्रसर होगा। उसका छोटा आपा अब नहीं रह पाएगा, उसका छोटा अस्तित्व नहीं रह पाएगा, उसका बड़ा अस्तित्व सामने आएगा। उसके भीतर से वो सारी बातें जो उसे बांधती हैं, संकीर्णता में ग्रसित करती हैं, वो छूटने लगेगी। अपने आप से ही पूछेगा जीव कि जब सभी कुछ उसको अर्पित है, जब सभी कुछ उसी को अर्पित करना है और मैं भीतर से हट गया, तो फिर मुझे दुख किसका, मेरी हानि किसकी, मेरी कठिनाई किसकी, सब उसी की। ये सरल इसलिए नहीं है क्योंकि इतनी जल्दी से मैं जाने वाला नहीं है, जाना भी नहीं चाहिए।
जाना भी नहीं चाहिए। आप कैसे कह रहे हो जाना नहीं चाहिए? हाँ, जाना इसलिए नहीं चाहिए जब तक जीव में अपने निर्धारित कर्तव्यों का दायित्व, अपने निर्धारित दायित्व का बोध दृढ़ नहीं हो जाए, तब तक ये मैं रहना चाहिए। अन्यथा कोई कल को ये कहे मैं अपने निर्धारित दायित्व पूरे नहीं कर रहा हूं, मुझे जो जिम्मेवारियां दी गई मैं पूरी नहीं कर रहा हूं, और मैं पूरी नहीं कर रहा हूं, यह भी केशव को अर्पित। हर अस्तित्व को वर्ण करने योग्य एक योग्यता आवश्यक है। हर कोई हर किसी प्रकार का भाव आचरण में लाएगा तो हो सकता है सफल नहीं हो पाए, पर जिसे अपने जीवन के निर्धारित आवश्यक दायित्व का गहरा बोध है और वो मोर्चे से पीछे नहीं हटेगा, ऐसा जीव जब सब कुछ केशव को अर्पित करता चले तो प्रतिपल वो मोक्ष की ओर कदम बढ़ा रहा है। दूसरा दूसरा केवल शब्दों से कहेगा, जीने से छूट जाएगा। और बहाने किसके सिर मड़ेगा? अजी केशव चाहते तो करा लेते, मैंने अपने निर्धारित दायित्व पूरे नहीं किए। क्यों नहीं किए? उनकी इच्छा नहीं थी, उन पर डाल देगा। इसलिए हे साधक, ध्यान से सुनना, कौन सुन रहा है इसका मूल्यांकन कर लेना। अगर जीवन के निर्धारित दायित्वों के प्रति तुम दृढ़ हो तो ये श्लोक तुम्हारे लिए है। क्योंकि तुम मोर्चे से पीछे हटने वाले नहीं, जहाँ कहीं भी हो अपनी समस्त कठिनाइयाँ उसको अर्पित करते चलोगे, एक कदम भी पीछे नहीं हटाओगे। और अगर तुम वो नहीं हो तो फिर तुम्हें विचार करना चाहिए कहीं ये ना हो कि इस श्लोक का भाव मैं कृत्रिम आर्टिफिशियली आरोपित कर लूँ और कर्म बंधन बंध जाएँगे कि जो नहीं करना, अरे केशव को अर्पित, क्यों कर्म निर्धारित काम नहीं करने, केशव को अर्पित, आलस्य इस प्रकार नहीं। जिसने गांडीव उठा लिया, जिसने कमर कस ली, अब वो सब कुछ अर्पित करता चले। अब उसे अपने पास रखने के लिए कुछ नहीं। निष्काम कर्म की साधना यही है। निष्काम कर्म अर्थात ऐसा कर्म जिससे कोई कर्म बंधन बंधे ही नहीं। वो साधना कौन सी है? यही साधना है कि प्रतिपल सोचना जो हुआ मुझसे वो केशव को अर्पित है। इससे मनुष्य ऐसे किसी भी कर्म बंधन में सहजता से नहीं बंधता जो उसका अन्यथा प्रारब्ध बनेगा।
वो मुक्त होता चलता, प्रतिपल मुक्त होने के लिए। जहां सामान्य जीव का प्रतिपल कदम उठता कर्म बंधन की ओर, वहीं ऐसे योगी का प्रतिपल कदम उठता मुक्त होने के लिए। तो प्रतिपल मुक्त होने के लिए ये एक सबसे श्रेष्ठ और अनूठी युक्ति है जो कर रहा। हे दायित्व बोध से परिचित कौन्तेय, जो कर रहा मुझे अर्पित करता चल, इससे तू मुक्त है, इससे तू मुक्त होता रहेगा, क्योंकि विकार तुझ में प्रवेश नहीं कर पाएगा। जब मुझे ही अर्पित करना है तो तू सोचेगा मैं क्या अर्पित करूं क्या ना करूं, वासना अर्पित करूं, लोभ अर्पित करूं, कामना अर्पित करूं, संकीर्णता अर्पित करूं, क्या अर्पित करूं, अकर्मण्यता अर्पित करूं? नहीं। जब हम ईश्वर के समक्ष होते हैं तो सजग साधक, सबकी बात मैं नहीं कर रहा, मैंने पूर्व में ही चेतावनी दे दी, पर समर्पित साधक इस बात से बहुत सजग रहते हैं कि हम अपने इष्ट को क्या अर्पित कर रहे हैं, इष्ट के समक्ष होते हुए हमारे मन में भाव क्या चल रहा, कितने बटोरे और कितने बिखरे हुए हम। ऐसा जीव कुछ भी अन्यथा करने से पूर्व मनन करेगा और जल्दी से कुछ ऐसा नहीं होने देगा जो केशव को अर्पित करने योग्य नहीं है। उसके द्वारा प्रतिपल केवल ऐसी आहुतियां अर्पित की जाएंगी जो कल्याणकारी हैं, जो सुख स्वरूप हैं, जो आत्मोत्कर्ष की ओर निरंतर कदम बढ़ाती हैं। ऐसा जीव केवल यही करेगा। छोटे-छोटे अभ्यास तो इसके आरंभ किए जा सकते हैं, बड़े अभ्यास ना भी सही, छोटे-छोटे अभ्यास जिसमें हम अपने कुछ कर्मों को विचार करते हुए पूरी सजगता से केशव को, अपने इष्ट को अर्पित करते चलें, या आपको समर्पित, और पीछे मुड़ के देखें नहीं, या आपको समर्पित पीछे मुड़ के नहीं देखें, तो हम पाएंगे कि दिव्यता का अवतरण हम में पूर्व की अपेक्षा अधिक अंशों में होना आरंभ हो गया है। क्योंकि हमने जगह बना दी है ना, किसके लिए? उसके लिए। हम किसके? उसके। हमारी सांसें किसकी? उसकी। हमारे विचार किसके? उसके। हमारी प्रतिक्रिया किसकी? उसकी। हमारे जप तप किसके? उसके। हमारे व्रत किसके? उसके। उसके लिए नहीं, उसके।
उसके लिए नहीं, उसके जो है ही उसका, तो उस पर अधिकार कैसा? उसके लिए मैं पहले अधिकार अपना, फिर हमने उसको सौंप दिया ना, हमारा था ही नहीं पहले से, ये है ही उसका। ये भाव बहुत बड़े स्तर पर एक साधक के भीतर ऐसा परिवर्तन प्रत्यावर्तन लाता है जो उसे कल्याण ही कल्याण देता है। आज के लिए इस कक्षा में इतना ही। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है। प्रत्येक माह के दूसरे और अंतिम रविवार ये कक्षा हिंदी में प्रातः है साढ़े सात बजे इसी प्रकार।